हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Study26 पे। और आज के वीडियो में देखेंगे economics BA 2nd semester के जिन बच्चों ने लिया होगा, चाहे एमजेसी हो, माइनर हो, एमडीसी, किसी भी रूप में economics को लिए हैं, तो आपका जो सिलेबस है जो सेकेंड सेमेस्टर का, उसमें आप देखिएगा, पढ़ेंगे आप, जो कि आपको हमने पहले भी एक लेक्चर इस पे कराया है mathematical economics, ठीक है, जिसमें नंबर सिस्टम हम करा चुके हैं। अगले इस वीडियो में हम लोग एक महत्वपूर्ण टॉपिक को देखेंगे। ये क्वेश्चन यहाँ से बहुत ज़्यादा राइज होगा भी और हुआ भी है, ठीक है। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे permutation and combination जो होता है इसके बारे में देखेंगे, और इससे जो सवाल बनते हैं उनको भी हम लोग देखते हुए चलेंगे, इसके फॉर्मूलाज को देखेंगे, permutation किसे कहते हैं, combination किसे कहते हैं, दोनों चीज़ों को देखेंगे, ठीक है। तो चलिए बिना विलंब के चीज़ों को शुरू करते हैं। देखिए आपके सामने है permutation, यानी इसको बोलते हैं karamchay, हिंदी में karamchay लिखा रहेगा, इंग्लिश में permutation लिखा होगा, ठीक है। तो पहले permutation को सम-, समझने का प्रयास करते हैं, फिर इसके फॉर्मूलाज वगैरह को समझा देंगे। देखिए पहले इसको इस, इस तरह समझिएगा, एक एग्जाम्पल आप लीजिए और इ-, इस एग्जाम्पल में आप इस तरह समझें कि मान लीजिए आपके पास ए बी सी डी है, ठीक है, ए बी सी डी लिखा हुआ है, ये मान लीजिए चार व्यक्ति है, ठीक है। आपको बोलेगा चार कुर्सी आपको दिया हुआ है, ठीक है, मान लीजिए ये एक कुर्सी है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, ऐसे करके चार कुर्सी है, ठीक है। इन्हीं चार कुर्सियों पर ये चारों को बैठा देना है आपको। आपसे यही बोलेगा कि ये चारों कुर्सी पर आप कैसे कैसे ए बी सी डी को बैठा सकते हैं, यानी एक नंबर कुर्सी पर ए पहले बैठ सकता है, बी भी बैठ सकता है, सी भी बैठ सकता है, डी भी बैठ सकता है। उसी तरह बी पर भी ए बैठ सकता है, सी, अ, मतलब कि कहने का मतलब सीधा मतलब ये होता है permutation का कि मान लीजिए कि क्रोनोलॉजी में यानी श्रेणी में कुछ नंबर दिए रहेंगे और उनको बोलेगा कैसे कैसे उसको अरेंज किया जा सकता है, कितने प्रकार से, ठीक है। तो ऐसे प्रश्न का जब भी उत्तर बनाइएगा ना तो उसका फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला को लगाइएगा तो वो आसानी से बन जाएगा। अन्यथा मान लीजिए आपको एक और एग्जाम्पल आपको हम देते हैं, मान लीजिए वन और टू है, वन और टू है, आपको बोल दे कि वन टू को और किस तरह से लिख सकते हैं, तो टू और वन लिख सकते हैं कि नहीं, वन और टू एक तरीका है और टू और वन, वन दूसरा तरीका है, यानी एक और दो को दो तरीके से लिख सकते हैं, इस दो नंबर को जो है ना दो तरीके से आप लिख सकते हैं। ठीक वैसे ही इसको एक बार और बदल दीजिए, मान लीजिए एग्जाम्पल आपके सामने है कि वन टू थ्री, ठीक है, इसको कितने तरीके से लिख सकते हैं। एक में तो देखिए एक तरीका ये हो गया वन टू थ्री के रूप में, दूसरा हो सकता है वन थ्री टू, ये तरीका हो गया दूसरा तरीका। तीसरा तरीका इसमें क्या होगा आप खुद सोचिए, टू कॉमा वन कॉमा थ्री हो सकता है कि नहीं, तीसरा तरीका ये हो गया। फिर देखिए Two comma three comma one, ये भी हो सकता है चौथा तरीका। पांचवा तरीका आप जानते हैं कि उसी तरह थ्री वन टू आप लिख सकते हैं। फिर देखिए थ्री टू वन लिख सकते हैं, ये छठा तरीका होगा। तो ऐसे मतलब लिखिएगा, इस तरह से लिखिएगा तो कोई भी मतलब मान लीजिए आपको बहुत संख्या दिया रहेगा तो उसको आप क्रोनोलॉजी में सजा सकते हैं, बिल्कुल नहीं सजा सकते, इसीलिए इसका कुछ फॉर्मूला दिया होता है, ठीक है। यानी सीधा मतलब ये हुआ karamchay, जिसको बोलते हैं permutation, इसका मतलब ये हुआ कुछ नंबर्स आपको सीरियल नंबर दिए रहेंगे और उनको बोलेगा कि वो कैसे कैसे आप उसको अरेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसको अभी तुरंत आप समझिएगा, बट अभी आप पहले इसके फॉर्मूलाज को देखिए, फॉर्मूला क्या होता है उसके डेफिनेशन को देखिए, तब ये चीज़ें और भी आसानी से हम आपको समझा पाएंगे और एक दो ऑब्जेक्टिव यानी कि एग्जाम्पल के साथ आपको सॉल्यूशन करा देंगे तो ये चीज़ें और भी स्पष्ट हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए karamchay का मतलब होता है निश्चित वस्तुओं का एक निर्धारित क्रम में विन्यास उन वस्तुओं का permutation कहलाता है। यानी कि सीधा मतलब एक क्रम में मान लीजिए ए है, बी है, सी है, डी है, ये क्रम में है, ठीक है। इसको किस तरह से सजा सकते हैं और कैसे तरीकों से इनको सजा सकते हैं, यही permutation कहलाता है, ठीक। इतना चीज आप समझ गए। उसके बाद देखिए permutation का फॉर्मूला होता है N P R is equal to, ये देखिए अब इसको दिखाते हैं आपको, एन पी आर ये हो गया, मतलब इसका permutation का फॉर्मूला का शुरुआत यहाँ से, ठीक है। N P R is equal to, ये देखिए फैक्टोरियल एन, इसको फैक्टोरियल को देखिए फैक्टोरियल जो होता है ना वो भी अभी तुरंत बताएंगे, उसको भी ध्यान में रखिए। Factorial N by N minus R factorial ये होता है, ठीक है, यही इसका फॉर्मूला होता है। यही फैक्टोरियल क्या होता है पहले इसको आप समझिए तभी आप समझ पाइए। फैक्टोरियल का साइन होता है एल की तरह, ठीक है, इसी तरह, और इसी को इस तरह भी लिख दीजिएगा ना, उल्टा आई लिख दीजिएगा तो यह भी फैक्टोरियल का साइन कहलाता है, ठीक है। छोटी आई उल्टा करके लिख दीजिएगा तो यह भी फैक्टोरियल का ही साइन कहलाता है, ठीक। अब देखिए फैक्टोरियल का मतलब होता है, मान लीजिए फैक्टोरियल टू लिखा है तो इसको तोड़िएगा ना, फैक्टोरियल कब हटता है जानते हैं, टू गुना वन कर दीजिए तो ये हो जाएगा टू, यानी कि तब फैक्टोरियल हट गया। यानी कि सीधा मतलब ये है, मान लीजिए यही फैक्टोरियल थ्री लिखा रहता है तो फैक्टोरियल थ्री लिखा रहता है ना, तीन से छोटा कौन कौन है उसको अब लिखिए तीन, देखिए पहले तीन लिखिए, उससे छोटा क्या होता है दो होता है, फिर एक है तो उसको लिखिए। यानी कि अगर चार रहता तो चार गुना तीन गुना दो गुना एक लिख देते तो ये फैक्टोरियल हट जाता है। यानी फैक्टोरियल का मतलब होता है कोई भी अंक का जितना छोटा अंक है उससे उसको गुना कर देना है, ठीक है। मतलब मान लीजिए कि अभी यही पाँच रहता है फैक्टोरियल में, तो इसको अगर लिखते तो पाँच गुना चार गुना तीन गुना दो गुना एक लिखना पड़ता है आपको, ठीक है। तो ये हो गया क्या, फैक्टोरियल हट जाता अपने आप, यानी फैक्टोरियल का मतलब आप समझ गए। तो देखिए इसका जो फॉर्मूला है अब उसको देखिए, इसको अच्छे से समझिएगा, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला होता है N P R is equal to N factorial by N minus R factorial. ये फॉर्मूला याद करना होगा, इस तरह नहीं याद होता है तो देखिए इसको एकदम आराम से हम लिख दिए, इस तरह से है, इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। एन फैक्टोरियल बटे फैक्टोरियल एन माइनस are, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, एन पी आर का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। इसी को बोलते हैं permutation. पी का मतलब होता है permutation, एन का मतलब होता है नंबर, are का मतलब क्या होगा, जिस दी गई संख्या जो आपसे पूछेगा। अब देखिए इसका एक एग्जाम्पल आप ले लीजिए, आपसे क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकता है उसको आप देखिए, ठीक है। कि क्वेश्चन आपसे अगर मान लीजिए ये पूछा है एग्जाम्पल में वन टू थ्री फोर का फैक्ट ये permutation निकालिए, ठीक है, इसको karamchay बोलते हैं हिंदी में, तो karamchay निकालिए one three one two three four का। तो देखिए ये चार नंबर है कि नहीं, तो नंबर बराबर कितना हो गया चार, एन बराबर हो गया चार, आर बराबर आपसे बोला चारों का निकालिए, यानी वो स्पष्ट नहीं बोला है, लेकिन वो बोलेगा one one two three four का क्या बोलेगा permutation निकालिए, यानी कि karamchay निकालिए, तो यानी चारों का निकालिए, तो आर बराबर भी कितना हो गया चार हो गया। अब देखिए इसमें फॉर्मूला तुरंत सेट कीजिए। देखिए हमारे पास ये बोर्ड है, इस वजह से हम हमारे पास मतलब एक तरह से कहिए तो जगह का कमी है, इसलिए हम उसको मिटा दिए, ठीक। अब देखिए इसका फॉर्मूला लगाइए, एन पी आर बराबर क्या हम बताए थे, फैक्टोरियल एन बटे एन माइनस आर फैक्टोरियल, यही तो फॉर्मूला है। तो एन का मतलब कितना हम बताए थे, एन का मान कितना बताए थे, अभी तुरंत हम बताए हैं चार बताए थे, ठीक है। और नीचे आप लिखिएगा फैक्टोरियल चार माइनस चार, आर का भी चार बताए थे और एन का भी चार बताए थे, बताए थे कि नहीं। अब देखिए इसको जोड़िए, देखिए फैक्टोरियल चार बटे हो गया कितना, फैक्टोरियल चार माइनस चार, ये है ना। इसको अब घटाइएगा, चार में चार चला गया तो जीरो बचा, देख लीजिए जीरो आ गया। तो फैक्टोरियल जीरो का मान एक होता है, ठीक है, इसको ध्यान में आप लिख लीजिए, फैक्टोरियल जीरो का मान बराबर एक होता है और फैक्टोरियल एक का मान भी एक होता है, ठीक है, ये दोनों आप नोट डाउन कर लीजिए। तो देखिए फैक्टोरियल जीरो का मान वन हो गया, ठीक है, और चार गुना तीन गुना दो गुना एक कर दीजिएगा ऊपर वाले को। इसको जब तोड़िएगा देखिए चार गुना तीन गुना दो गुना एक हो गया ना, और जीरो का वैल्यू कितना होता है, फैक्टोरियल जीरो का वैल्यू वन होता है, तो चार तो यहीं बारह, बारह दूनी चौबीस, यानी कि देखिए अब देखिए इसका सही उत्तर हो गया कितना, चौबीस हो गया, ठीक है। तो अब देखिए ये जो क्वेश्चन आपसे पूछा था कि देखिए कि वन टू थ्री फोर का permutation कितना होगा, तो चौबीस होगा, ठीक है। अब देखिए इसको हो सकता है कि हमारे पास जो कमी है जगह का, इस वजह से आप नहीं समझोगे, लेकिन अभी तुरंत हम इसको समझा देते हैं। एक और आपके पास रहा ए बी सी का karamchay निकालिए, यानी permutation निकालिए, तो इसमें तुरंत आपके पास नंबर कितना है, तीन है, है कि नहीं, आर बराबर भी कितना है, तीन है। उसके बाद देखिए तुरंत आप फॉर्मूला लगाइए, N P R is equal to क्या होता है, अभी तुरंत याद हम करवाए, फैक्टोरियल एन बटे एन माइनस आर का फैक्टोरियल, ये होता है फॉर्मूला। अभी तुरंत लगा दीजिए, एन का वैल्यू कितना है, एन का वैल्यू है फैक्टोरियल थ्री बटे आप एन का वैल्यू फिर कितना है थ्री माइनस थ्री, और इसको फैक्टोरियल में कर दीजिए। तो देखिए Factorial three by three minus three हो गया कितना, फैक्टोरियल जीरो, जीरो बच गया यहाँ पे। तो थ्री फैक्टोरियल को जब तोड़िएगा तो इसका क्या होगा, हम पहले ही बताए थे इसकी छोटी संख्या से उसको गुना करना है, यानी three into two into one कर दीजिए बटे जीरो का मान कितना होता है, एक होता है, एक रख दीजिए, यानी छः हो गया इसका आंसर, सही हुआ है कि नहीं। तो इसी तरह आपको निकालना होता है कोई भी फैक्टोरियल को। फिर से देखिए फैक्टोरियल तोड़ के एक बार और आपको हम karamchay निकालना सिखा देते हैं permutation को। देखिए अगर मान लीजिए आपके पास एग्जाम्पल है कि वन और टू का karamchay निकालिए, यानी कि permutation निकालिए, तो वन टू का निकालना है तो ये दो संख्या है ना, तो एन बराबर कितना हो गया टू, are कितना हो गया टू, are बराबर दो, दोनों का निकालना है इसीलिए आर बराबर भी हो गया दो। तो अब देखिए एन पी आर बराबर फॉर्मूला लगाइए, फैक्टोरियल एन बटे फैक्टोरियल एन माइनस are का होल मतलब फैक्टोरियल लगा दिया आपने फॉर्मूला। तो फैक्टोरियल एन का मतलब क्या हो गया टू इंटू वन हो गया। उसके बाद देखिए एन माइनस are का वैल्यू कितना है, तो इसका देखिए फैक्टोरियल टू माइनस टू है, यही ना है, दो हो गया एन का और दो हो गया आर का, यानी जीरो बच गया यहाँ पे नीचे में। तो यानी कि जीरो का वैल्यू कितना होता है दो गुना एक दो हो गया। यहाँ देखिए इसको अब यहाँ जोड़ रहे हैं हम, ठीक है, तो दो गुना एक बराबर दो हो गया बटे जीरो, यानी फैक्टोरियल जीरो का वैल्यू कितना होता है वन होता है, यानी कि कितना आ गया, इसको कटाइएगा तो दो आंसर आ गया। यानी कि देखिए permutation में क्या होता है फैक्टोरियल लगा होता है और combination में भी फैक्टोरियल लगा होता है, ठीक है। लेकिन permutation का मतलब होता है कोई भी संख्या आपको दे देगा उसका बोलेगा permutation निकालिए। ये ऑब्जेक्टिव में आपसे ज्यादा क्वेश्चन रहेगा। आप देखिएगा कोई भी यूनिवर्सिटी का एग्जाम हुआ है जहां पे हुआ है वहां पे देखिएगा ऑब्जेक्टिव में इसका क्वेश्चन रहा है, बल्कि इसमें थ्योरी नहीं पढ़ना है, क्योंकि देखिए आपके सिलेबस में डायरेक्ट लिखा है permutation and combination और उसके बाद देखिए दे दिया है बेसिक, उसमें आपको जानना है, ठीक है। तो बेसिक में आपको फॉर्मूला याद करना है, एन पी आर बराबर क्या होता है factorial N by N minus R factorial, ठीक है। तो इसका जो, इसको कोई भी सवाल को जब इससे तोड़िएगा ना तो ये सही हो जाएगा। अब permutation का मतलब था कोई भी संख्या को अरेंज वे में लगाने का तरीका ही permutation कहलाता है। अब देखिए वन टू है, इसका टू आया ना आंसर आपका, मान लीजिए वन और टू का permutation आपको निकालने के लिए बोल दिया, तो वन और टू का आप देखिए वन और टू को क्या तरीका से लिख सकते हैं आप, वन और टू एक तरीका हो गया, दूसरा तरीका टू और वन दूसरा तरीका हो गया कि नहीं, तो दो ये तरीका से लिख सकते हैं ना। अब इसका फॉर्मूला लगा के वन टू को देखिए निकाले अभी तुरंत हम कि वन टू का permutation निकालिए, तो अभी दो तरीका हम बताए थे, एन पी आर का फॉर्मूला लगाइए, फैक्टोरियल एन बटे एन माइनस आर फैक्टोरियल, अभी तुरंत हम आपको बताए थे। तो एन का वैल्यू कितना है दो है, एन माइनस आर का वैल्यू कितना है दो माइनस दो, यानी कि एन का दो और आर का दो, यानी कि हो गया कितना टू बाय फैक्टोरियल जीरो, फैक्टोरियल टू बाय जीरो, ठीक है, यही ना हुआ। तो दो गु-, अब देखिए फैक्टोरियल से दो को हटाइएगा तो कितना होगा, दो गुना एक बटे जीरो का वैल्यू कितना बताए थे, एक, यानी दो आंसर हो गया ना आपका। इस तरह भी आ जाएगा और उस तरह अगर निकालिएगा तो वो लंबा प्रोसेस होता है, इसीलिए इसके लिए फार्मूला बना होता है, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखिएगा, ये permutation का टॉपिक जो था इसको हमने करा दिया है। अब combination को करिए। combination का मतलब होता है Sanchay, यानी कि Sanchay का मतलब क्या होता है, अब देखिए अभी तुरंत आपको समझाते हैं। Sanchay का यहाँ मतलब ये होता है बच्चों, कोई भी संख्या है अगर एक तरह का है तो उसको एक ही बोलेंगे। मतलब कि ये समझिए, अब मान लीजिए ए बी सी डी, इसका आपसे बोलेगा कि इसका Sanchay क्या होगा, combination क्या होगा, तो combination इसका एक ही होगा, ठीक है। लेकिन अगर आपसे बोले इसका permutation क्या होगा, तब इसका permutation कितना होगा, permutation इसका बहुत हो जाएगा, चूंकि चार संख्या है तो लगभग हमको लगता है कि इसका चौबीस होगा permutation. जैसे कि अभी तुरंत आपको हम बताएं एन सी एन पी आर, माफ कीजिएगा एन पी आर वाला फॉर्मूला लगाइए, क्या है, फैक्टोरियल एन बटे एन माइनस are का फैक्टोरियल लगा दीजिए फॉर्मूला, इसका राइट आंसर चौबीस आएगा, ठीक है। यानी कि देखिए ए बी सी डी का, अगर ए बी सी डी का आपसे permutation पूछेगा तो चौबीस आएगा, यही combination इसका पूछेगा तो एक ही रहेगा। जैसे कि देखिए इसको फिर से एक बार समझिए, मान लीजिए कि आपके पास ए बी सी डी नाम का कोई चार गो चॉकलेट है, तो इसका अगर आपसे combination आपसे पूछे तो चॉकलेट का combination सबका एक जैसा होगा, तो इसीलिए इसका combination एक हो जाएगा। Permutation अगर आपसे पूछेगा तो permutation कितना होगा इसका, तो चौबीस हो जाएगा, चूंकि अभी तुरंत आप निकालिएगा फॉर्मूला लगा के तो ये permutation इसका चौबीस होगा, ठीक है। लेकिन अब नया चीज आपको बताते हैं, permutation और combination में मतलब दोनों का फॉर्मूला अलग-अलग होता है, तो दोनों का फॉर्मूला भी आप जानते हैं, permutation का भी बता दिए, combination का फॉर्मूला देखिए, उसके डेफिनेशन को देखिए, तब चीज़ें आपको और भी सॉल्व करके हम लोग बताएंगे। तो देखिए combination का मतलब होता है असमान वस्तुओं में से कुछ या सभी को लेकर जो भिन्न भिन्न वर्ग या चयन प्राप्त होता है उनमें प्रत्येक को उन वस्तुओं का Sanchay कहा जाता है। यानी कि देखिए इसके फॉर्मूला में थोड़ा डिफिकल्टी आपको लगेगा, बट इसको जब समझते हैं ना तो combination का मतलब है ना, एक लड़ एक रूम में मान लीजिए चार गो लड़का है या दो गो लड़का है, तो दो गो लड़का है तो उसका combination क्या होगा, एक होगा। यही दो गो लड़का में एक लड़का और एक लड़की रहता तो combination कितना होता है, दो होता है, क्योंकि दोनों अलग अलग चीज है, ठीक है। उसी तरह चार गो चॉकलेट है एल्पेलीवे का, तो चार गो चॉकलेट है उसका क्या होगा combination, उसका एक होगा। यही अगर उसका permutation निकालिएगा तो चौबीस हो जाएगा। वही दो लड़का का permutation निकालिएगा तो कितना होगा, दो हो जाएगा, ठीक है। वही चार लड़का का permutation निकालिएगा तो चौबीस होगा, और combination अगर निकालिएगा तो दोनों का एक ही होगा, ठीक है। कैसे होगा एक, अब उसको देखिए फार्मूला वाइज हम लोग समझते हैं कि फार्मूला में इसको कैसे समझना है, ठीक है। तो देखिए फार्मूला जो होता है, इसका सूत्र जो होता है permutation का, आपको बता दिए combination का। आप देखिए एन सी आर बराबर, देखिए सी से होता है combination, ठीक है, एन सी आर बराबर होता है फैक्टोरियल एन, एन का फैक्टोरियल ही इसको बोलते हैं। फैक्टोरियल हमने अभी तुरंत होता है, फैक्टोरियल ऐसे भी लिख सकते हैं या उल्टा आई भी लिख दीजिए तो फैक्टोरियल कहलाता है, ठीक है। तो एन फैक्टोरियल बटे R factorial N factorial R bracket में, तो ये इसका फॉर्मूला होता है। अब देखिए अभी तुरंत हम आपको एक और आपका कराते हैं क्वेश्चन। मान लीजिए एक आसान क्वेश्चन लीजिए कि वन कॉमा टू, इसका combination निकालिए। तो एन सी आर बराबर क्या फॉर्मूला अभी तुरंत हम आपको बताएं कि एन सी आर बराबर होता है फैक्टोरियल एन लगाइए फटाक से, उसके बाद फैक्टोरियल आर, फैक्टोरियल आर कर दीजिए, ब्रैकेट में करिए एन माइनस आर का फैक्टोरियल, ये पूरा का फैक्टोरियल, ठीक है। अब इसको तोड़िए फटाक से, तो एन का वैल्यू कितना है, दो संख्या है तो दो ही है ना, दो हो गया। आर का भी वैल्यू कितना होगा, दो ही होगा, ठीक है, दोनों को फैक्टोरियल में रखिएगा। और एन माइनस आर का वैल्यू कितना हो गया, फैक्टोरियल एन और फैक्टोरियल आर, तो एन का वैल्यू कितना है, दो है, आर का वैल्यू कितना है, दो है, यानी यहाँ पे जीरो डायरेक्ट रख दीजिए, ठीक हो गया। कैसे रखे, तो भाई एन का वैल्यू दो रखिएगा और आर का वैल्यू दो रखिएगा, दोनों को घटा दीजिए तो जीरो बचा कि नहीं, हो गया। उसके बाद देखिए फैक्टोरियल टू और फैक्टोरियल टू कट गया, एक बार में कट गया, और फैक्टोरियल जीरो का वैल्यू कितना होता है, एक होता है, अभी तुरंत आपको बताए थे, यानी एक बटा एक, यानी एक हो गया ना इसका आंसर, ठीक है। यानी कि देखिए आप सीधा देखिए कि एन सी आर यानी वन और टू का आपको यही आपको अभी तुरंत हम बताते permutation निकालें तो इसका वैल्यू अलग हो जाता है, लेकिन combination कितना बोले थे, एक होगा तो एक ही आया, आया कि नहीं। देखिए इसको इस तरह फिर समझिए, एग्जाम्पल लीजिए थ्री और टू का आपसे अगर मान लीजिए हमने बोल दिया कि आपको combination निकालना है, तो फट से एन सी आर लगाइए फॉर्मूला, फैक्टोरियल एन बटे factorial R into N minus R का फैक्टोरियल, जो कि लिख दिए। अब देखिए फट से एन कितना है, दो संख्या है तो दो हो गया, आई दोनों का निकालने के लिए हम बोल रहे हैं, तो यानी कि दो आपका हो गया फैक्टोरियल एन, आर भी आपका कितना हो गया फैक्टोरियल टू, आर का वैल्यू भी टू हो गया, दोनों का निकालने के लिए बोले, इसीलिए अब देखिए फैक्टोरियल एन माइनस आर यानी दो माइनस दो यानी जीरो हो गया, यानी कि देखिए factorial two by factorial two into zero, या नहीं तो इसको ऐसे कीजिए फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल टू कट गया, अब टू माइनस टू जीरो हो गया, यानी वन बाय फैक्टोरियल जीरो, अब फैक्टोरियल जीरो का वैल्यू कितना होता है, वन होता है, तो यानी आंसर इसका कितना आया, वन आया ना। तो इसी तरह ध्यान में आपको रखना होगा जो भी चीज़ें हमारे पास थोड़ा देखिए स्लाइड छोटा होता है, इस वजह से थोड़ा मैथ को पढ़ाने में दिक्कत होता है, लेकिन आप समझ रहे होंगे हमने चूंकि समझाने का प्रयास किया आपको। फिर से देखिए अगर मान लीजिए आपके पास एक और क्वेश्चन हो, यानी आपसे बोले ए बी और सी, इसका आपको बोले combination निकालिए, तो ए कोमा बी के कोमा सी का combination आपको निकालने के लिए बोल दिया, तो आप तुरंत निकालिएगा एन सी आर फॉर्मूला लगाइए, एन का वैल्यू कितना है, फैक्टोरियल एन, ये फॉर्मूला हो गया, factorial r into factorial n minus r, यही तो फॉर्मूला होता है, अभी तुरंत बताए थे। तो एन का वैल्यू कितना है, तीन अंक है, तो तीन हो गया, तीन संख्या है, यानी एक ए बी सी तीन संख्या है कि नहीं, और आर तीनों का निकालने के लिए बोले हैं तो इसीलिए आपका आर का वैल्यू भी तीन रखना होगा। और यहाँ पे देखिए एन माइनस आर है तो इसका मतलब क्या क्या, यहाँ पे आपको वैल्यू रख देना होगा तीन माइनस तीन, ठीक है। तो देखिए अब तुरंत इसको यहाँ से बढ़ाइए आगे, देखिए फैक्टोरियल तीन का वैल्यू फैक्टोरियल थ्री और फैक्टोरियल थ्री कट गया, और उसके बाद देखिए एक बचा ऊपर में, उसके बाद देखिए एन माइनस आर का वैल्यू भी कितना हो गया, तीन माइनस तीन, तो यानी फैक्टोरियल जीरो, यानी कि वन हो गया, वन बाय वन, यानी कि वन आपका आंसर हो गया कि नहीं। तो इसी तरह आपको निकालना होगा फैक्टोरियल के बेसिस पे। फैक्टोरियल निकालना अगर समझ गए ना तो ये हो जाएगा, और उसके बाद इसके फॉर्मूला को याद रखिएगा, ठीक है। ये दोनों ही चीज़ आपको हम बता दिए, लेकिन आप देखिए आपसे सवाल जो है ना, ये सवाल इतना ही आसान नहीं हो सकता है, कभी-कभी थोड़ा टफ भी होता है। जैसे देखिए आपके पास एक क्वेश्चन है, वन टू थ्री फोर, चार वस्तुएं हैं जिनमें से एक समय में तीन संख्याओं का चुना जाना है, तो Sanchay निकालिए। Sanchay का मतलब वही हो गया, combination निकालना है, ठीक है। तो देखिए तीन वस्तुओं का निकालना है, अब तीन ही संख्या का निकालना है, यानी टोटल संख्या आपके पास कितना है, वन टू थ्री फोर, यानी चार संख्या आपके पास है टोटल, ठीक है। अब निकालना कितना का है, तो आर बराबर थ्री है। अब देखिए इसका Sanchay निकालिए, फट से लगाइए formula, N C R equal to factorial N बटे factorial R into factorial N minus R, यही ना होता है आपका फॉर्मूला। अब देखिए तुरंत चार था, इसका कितना फैक्टोरियल एन का वैल्यू था कितना, फैक्टोरियल चार लगाइए फट से, और फिर देखिए आर का वैल्यू भी चार था। उसके बाद देखिए फैक्टोरियल कितना लगाना है, एन माइनस चार, यानी चार माइनस आर का वैल्यू कितना था, तीन था, सॉरी यहाँ पे चार हम कर दिए, यहाँ पे तीन आपको करना होगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व कीजिए, तो देखिए चार को फैक्टोरियल को जब तोड़िएगा, इसको देखिए आगे अब हम करते हैं, ठीक है। तो देखिए फैक्टोरियल चार को जब तोड़िएगा तो चार गुना तीन गुना दो गुना एक, यही ना होगा। उसके बाद देखिए फैक्टोरियल थ्री था तो थ्री को जब तोड़िएगा three into two into one हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ब्रैकेट में कितना था, फैक्टोरियल था कितना आपका चार माइनस तीन थी, यानी फैक्टोरियल वन यहाँ पे बचा था, ठीक है। अब देखिए इसको एक बार और तोड़िए तो चार तो यहीं, यहाँ देखिए तीन दो एक, ये और ये पूरा कट गया। उसके बाद देखिए चार बटे फैक्टोरियल वन का वैल्यू कितना बताया था, वन, यानी कि इसका चार आंसर हो गया कि नहीं। यानी कि देखिए इसी तरह आपको permutation and combination का सवाल दिया जाएगा, इसी तरह आपको बनाना होगा, ठीक है। हम कोशिश किए हैं कि आपको इस तरह से बता दें, लेकिन हमारे पास बोर्ड का अभाव है, इस वजह से और भी इसको खुल के बता सकते थे, लेकिन अभाव की वजह से हम नहीं कर पाए। बाकी आप समझ पाए कि नहीं ये तो आप कमेंट के माध्यम से बताइएगा। सीधा मतलब अब आपको हम डायरेक्ट बता देते हैं कि permutation का मतलब हो गया आपको फॉर्मूला लगाना है। आपसे बोलेगा permutation निकालिए, कोई भी चार गो संख्या दे देगा, दो गो दे देगा, एक गो, कितनों दे देगा। मान लीजिए कि आपसे अभी हम बोल दें एप्पल का A double P L E, apple होता है कि नहीं, इसका permutation निकालिए, आपसे हम क्वेश्चन किए एप्पल का permutation निकालिए, तो आपको डायरेक्ट लगाना है ना formula N P R equal to, तो ये देखिए एन बराबर आप देखिए खुद ही निकाल लीजिए, एक संख्या, दो संख्या, तीन, चार, पाँच, पाँच संख्या है कि नहीं, तो एन बराबर पाँच हो गया, आर बराबर भी पाँच हो गया। चूंकि पाँच इसमें ये नहीं बोला है कौन कितने संख्या का, इसीलिए टोटल का निकालना है आपको, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। तो इसका फॉर्मूला तुरंत लगा दीजिएगा, फैक्टोरियल एन बटे एन माइनस आर फैक्टोरियल, यही तो है फॉर्मूला। इसको खटाक से आप जब सॉल्व कीजिएगा तो इसका देखिए कितना आ जाएगा, फैक्टोरियल एन का वैल्यू कितना हो गया पाँच, ठीक है। और उसके बाद नीचे आ जाइए, तो इसको जब कीजिएगा तो पाँच माइनस पाँच हो जाएगा, तो यानी जीरो हो गया नीचे वाला, यानी फैक्टोरियल पाँच बटे फैक्टोरियल जीरो, तो जीरो का वैल्यू कितना होता है वन। ये हो गया देखिए चार पाँच इंटू चार into three into two into one, यानी फैक्टोरियल को जब तोड़ दिए तो और जीरो का वैल्यू वन होता है, तो पाँच चौक बीस, बीस तिहाई कितना होता है साठ, और साठ दूनी एक सौ बीस, एक सौ बीस बटे एक, यानी एक सौ बीस इसका सही उत्तर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यानी देखिए इसी तरह से आपसे क्वेश्चन देगा और आपको इसी तरह से बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से जब भी क्वेश्चन आपके पास हो ना, तो आप चुपचाप क्या कीजिएगा, जो भी सवाल हो, जैसे भी सवाल हो, उसमें थोड़ा सा अपना दिमाग लगाना है, कॉमन सेंस लगाना है और उसी बेस पे आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में हमने कोशिश किया है कि आपको जितना भी हो सके, जो भी हो सके हमसे जितना भी बन सकता है, उस तरह के प्रश्नों को आपको बनवा के आपका जितना भी हो सके प्रैक्टिस करा देना, ठीक है। अगर प्रैक्टिस किया रहेगा तो आपसे कोई भी सवाल होगा ना तो आपसे बन जाएगा। Permutation और combination दोनों का फॉर्मूला याद रखिएगा, जो भी सवाल बने इसी तरह से बनाइएगा। एक बार में वीडियो समझ में नहीं आए तो कोई बात नहीं, फिर एक बार देख लीजिएगा। चूंकि देखिए ब्लैक बोर्ड या व्हाइट बोर्ड कोई भी हम यूज करते तो वहाँ पे ज़्यादा समझा सकते थे सामने से, लेकिन हमारे पास थोड़ी असुविधा है, यानी चीज़ों की कमी है, तो वो भी चीज़ें धीरे-धीरे पूरी होंगी तो हम लोग और भी अच्छे से करेंगे। बट अभी जितनी भी है उसी से हम लोग काम चलाएंगे और उसको हमने करा दिया है, आप इसको देख लीजिएगा। यहाँ से एक आध सवाल होगा तो आप बनाइएगा, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।